नमस्कार छात्रों ठीक हैं उमिद करते हैं ठीक होंगे और अपना त्यारी बहुत अच्छा से कर रहे होंगे आज मैं लेकर आया हूँ मैत का बहुत ही संदार टाइप किस दे पे अधारीत प्रस्ना जी हाँ दोस्तों किस दे पे अधारीत प्रस्ना आप सोच रहोंगे कि भाई मैत में किस दे कहां से आ गया हाँ आएगा मैत में ही तो किस और दे आएगा कईगा सर जी कईसे तो अभी त तुरंत मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा सब्र रखिये और अभी चल रहा है वही सीजन विलेंटाइंडे वीक नहीं यही देखके तुम लोग आया हम समझ रहे हैं तो दोस्तों शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दू कि अभी सरस्वती पुजा के ओफर पे हैं सरस होती पुजा के सुब उसर पे हमारे यहां सभी ओनलाइन क्लास पे 50% से जादा का छूट चल रहा है प्लेयर श्टोर पे जाईए गोस्वामी मैथमेडिक से अप लोड कीजिए अभी फाउंडेशन मैच का लाइव बैच या वीडियो कुर्स दोनों उपलब्द है कोई भी रेलवे के तयारी कर रहे हैं रेलवे एलपी टेकनिसियन के तयारी कर रहे हैं तो 499 रुपिया में कम्प्लीट बैच आपको यह मिलने वाला है ठीक है दोस्तों तो जल्दी जाईए गोस्वामी मैथमेटिक से अपलोड कीजिए कौन से अपलोड करना है गोस्वामी मैथमे 3.5 दोस्तों आप सोच रहेंगे कि ये किश्डे क्या है जी हां माते हैं आपकी इसी बात पर किश्डे पर आधारित प्रस्न पर तो किश्डे पर आधारित प्रस्न जो है सधारण ब्याज का एक टाइप होता है सधारण ब्याज का एक टाइप होता है जिसे हम लोग कहते हैं किस्ट और देय किस्ट और देय किस्ट और देय अभी तक हम यही कह रहे थे किस्ट और देय पर आधारित प्रस्न किस्ट देय पर आधारित प्रस्न हो सकता है कि आपको सुनने में मिश्टेक हो गया होगा और देय और ये ऐसा कोस्टन होता है न कि बच्चों को बड़ा दिक्कत होता है बनाने में लेकिन आज के बाद ये दिक्कत खतम हो जाएगा सुरू से अन तक इस वीडियो को देखिए आज के बाद किस्ट और देय वाला कोस्टन में आपको प्रोब्लेम नहीं होगा दोस्तों मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से देखना यहां देखो दिया गया तीन बरस के बाद देय एक हजार बानवे रूपिया करीण बराबर बासी किस्टों में चुकाना है सधारण ब्याज की दर बार परसेंट है तो प्रते किस्ट का मान बताईए तीन बरस के बाद दे या कितना है एक हजार बानवे रुपिया है तीन साल के बाद एक हजार बानवे रुपिया देना है जिसे हम किस्त में देना चाह रहे हैं तो परते किस्त कितना दे ठीक है अब ध्यान से सीखिए किस्त वाले कोस्टन को हमें कैसे बनाना है किस्त और दे वाले कोस्टन यानि कि इस डे वाले question को कैसे बनाना है तो यहाँ पर सोचो की rate कितना है 12% 12% rate है और 3 साल में देना है तो पहले इसका concept सीखो उसके बाद मैं जल्दी trick सीखा दूँगा अगर तुम 100-100 रुपया जमा करते हो 100-100 रुपया जमा करते हो मान लो कि तुम्हारा किस्त कितने का है 100 रुपया का है किस्त अगर तुम्हारा 100 रुपया का है तो तुम्हें दे यह कितना होगा यह ध्यान से सीखो पहला साल 100 रुपया जमा किये दूसरा साल 100 रुपया तीसरा साल 100 रुपया रेट कितना है भाई मेरे 12% पहला साल 12% मिलेगा अब ध्यान से सिखो यह 100 जो है 12% मिला इसको यहाँ पहला फिर 12% मिला तो यह बढ़के कितना हो गया भाई मेरे 12 12 कि हो गया 126 और यह वाले 100 को देखो यह वाले 100 को सिर्फ 12 मिलेगा तो यह बढ़के कितना हो जाएगा 100 12 आई 100 पर कुछ भी नहीं मिलेगा तो इस 100 के सवे रहेगा तो टोटल जोड़ेंगे तो चार दू छो दू एक तीन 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 सौरी एक एक दू एक तीन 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 यहां से हम लोग क्या सिखे कि कीसत अगर 100 रुपया का देंगे हम लोग तो दे यह रासी कितने का बन अब दियान से सिखो, एक बार फिर से देखो, यही चीज को हम जल्दी कैसे करेंगे, 100 लिखेंगे, 100 में 12 जोड देंगे, 112 लिखेंगे, अब फिर 12 जोड देंगे, 124 लिखेंगे, यह कितना हो जायगा, 336, अब हम लिखेंगे कि किस्त अगर 100 रुपिया का है, तो देज बनेगा हमाara कितने का, الن murete में रुपिया का है, किस्त अगर 100 रुपिया का है, तो देज बनेगा 336 अब question में दिया है तीन बरस के बाद दे एक हजार बानवे, ये एक हजार बानवे क्या है? दे यह है एक हजार बानवे, जो की ratio में कितना है? 336 है रेसियो में 336 है और उपईया में 1092 है 336 का भेलू 1092 है तो एक का भेलू क्या आएगा 1092 बटा में 336 हमें क्या निकालना है किस्त निकालना है किस्त का भेलू कितना है 100 तो 100 का मान कितना होगा हम कैसे निकालेंगे भाई मेरे त्यान से सिखना 100 के मान कैसे निकालेंगे 1092 बटा में 336 गुड़े 100 इसको आईए कटा कटावल करते हैं पेरे प्यारे बच्चों अब ध्यान से सिखिए क्या आया हमारा 1092 बटा में 136 गुड़े 100 इसको कटाते हैं ठीक है अब कटाईए देखिए इचार से कट जागा 25 बार में और चार से इसमें भागा करेंगे हम लोग चारव अठे 32 अचारचव के 16 अब ध्यान से सिखेंगे 12 से कट जागा 7 बार में 12 साथे 84 अब 1290 एक सो आठ बार एक कम बार में और तेरह को 25 से गुड़ा करेंगे हम लोग 1365 के 5 हाथ में लगा चो तेरह दोनी के 26 चो बटीस किस्त हमारा निकल क्या चुका है 325 रुपिया का किस्त अगर हम लोग देंगे तो 1092 रुपिया दे यह होगा समझ में आया की नहीं आया तो यही था आपका किस्त और दे वाला कोस्टन इस पे और दो तिन कोस्टन लेते हैं ताकि कॉंसेप्ट आपका एकदम किलियर हो जाए पुझ रहें ना ठीक है चल यह स्क्रीन सोट ले लीजिएगा अगला कोस्टन आईए 700 रुपिया का बारसिक भुगतान 500 रुपिया का बारसिक भुगतान 5 बरस में 10% के दर से कितने रुपिया दे यह रीड का भुगतान करेगा इस बार हमें किस्त दिया गया है और दे अरीन निकालना है, क्या निकालना है, दे अरीन, कुछ मत करो जब भी कोस्टन आए, आप सो लिखो और रेट दस परसेंट है तो 10 जोड़ो 110, फिर 10 जोड़ो 120, फिर 10 जोड़ो 130, फिर 10 जोड़ो 140, कहेंगा सर कह बार जोड़ेंगे, पांच साल है न तर्वा ना तर्व 5 को होना चाहिए… 1, 2, 3, 4, 5 हो गया… काम कहत्रमू, सब जोड़ेंगे,… एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच को जीरो है तो जीरो के जीरो है रह जाएगा, दू, एक, तीन, चार, दस के जीरो हाथ में लगा एक, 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 दू, एक, तीन, एक, चार, एक, पांच, एक, छो, ये 600 रुपया क्या बना, दे ये बना, दे ये कितना बना भाई मेरे, 600 900 रुपया दे बना किस्ट पर 100 रुपया के किस्ट पर दे बना 600, इसे ratio में विलिख सकते हैं, किस्ट अगर 1 रूपया तो दे शो रूपया, question में क्या लिखा है? 700 रुपया बारसिक भुगतान, अगर मैं आप से पूछू कि ये 700 रुपया क्या दिया हुआ है? बारसिक भुक्तान का मतलब होता है कि किस्त दिया है 700 रुपया क्या दिया गया है किस्त दिया गया है जो की रेशियों में किस्त केतना है एक है एक का बहलू केतना है भाई मेरे 700 यह 700 गुना हुआ च्छे का बहलू कितना होगा 6 गुने 700 तो हमारा देय रासी निकल चुका है ब्याली सो रुपिया, किस्त देखे देय पूछा था, ठीक है ना, कोई पुछे का क्या पढ़े है तो कहीं किस देय, किस देय पढ़े है आज, ठीक है, ठीक है ना, समझ में आया, चलिए, आगे बढ़ते हैं, और अगले कोस्टन पे आते हैं, कितना बारसी भुगतान, फिर हमें किस्त ही निकालना है, कितना बारसी भुगतान, 944 रुपिया का देय रीड को, चार समान बारसी किस्तों में चुक्ता करेगा, यदि दर 12% है, बारसी भुगतान, यानि हमें किस्त निकालना है, और देय रीड दिया गया है, 944 जाएंगे क्योंकि 4 गो समान किस देना है तो 4 गो जोडेंगे 2 4 6 6 12 के दू हाथ में लगा एक 2 1 3 3 3 2 1 3 3 6 7 1 2 1 3 1 4 4 7 क्यानि हम यहां से क्या सिखे कि किस अगर 100 रुपया का रहेगा तो देय कितना बनेगा 472 अब इन देशियों के अलवा देखो क्यों में क्या मालूम है 944 रुपया दे अरी जो रेशियों में कितना है 472 रुपया में कितना है 944 क्य गोना हुआ दो गोना हुआ किस्त केतना होगा 100 गोने 2 किस्त होगा आपका 2 सरुप इस question का उत्तर आ चुका है तो सरुप ठीक है रखते हैं यहीं तक उमीद करते हैं कि दे और किस्त वाला question आप समझ गए होंगे और यदि आप हमारे online class से जुढ़ना चाहते हैं तो गोस्वामी mathematics app जरूर लोड कीजिए वहाँ पे चलने वाले सभी बैच पे अभी सरसोती पु